तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में। सबसे पहले आप सभी छात्रों को नव वर्ष 2023 की हार्दिक शुभकामनाएँ। ठीक है, मैं तो उम्मीद ही नहीं, पूर्णतः विश्वास के साथ ये कह सकता हूँ कि आप लोगों को अब आपकी मंजिल मिल जानी चाहिए, क्योंकि ये ईयर तो बच्चों आते रहते हैं, जाते रहते हैं, वर्ष बदलते रहते हैं, लेकिन हमारी जो उम्मीदें हैं वो हमेशा कायम रहनी चाहिए। और मैं तो ये मान के चल रहा, जैसे पिछली बार का 2022 का था, 2021 का था, तब भी मैं कई लोगों को दुआएं देता था, अभी भी देता हूँ, तो हमेशा दूंगा ही दूंगा, एक शिक्षक होने के नाते भी, एक आम इंसान होने के नाते भी। ठीक है, तो मैं आप सभी को अपने, अपनी ओर से, अपने यूट्यूब परिवार की ओर से, अपनी फैमिली की ओर से और सभी की ओर से, ठीक है, आप सभी को नए साल की शुभकामनाएं देता हूं। और आप लोगों से ये मतलब आप लोगों के लिए दुआ करता हूं कि इस बार आपका चयन, आपकी मंजिल जिनको नहीं मिल पाई, क्योंकि कई बच्चों को तो पट-, ये आपका पुलिस कांस्टेबल वाले में मिल गई होगी, अब कई को पटवारी में मिलेगी, कई लोगों को बंदी रक्षक में मिलेगी, उसके बाद कनिष्ठ सहायक में मिलेगी, आर ओ ए आर ओ में मिलेगी, upper P C S, lower P C S, F R O, यानी वर्ष 2023 ये आम वर्ष नहीं है, ठीक है, ये बहुत यूनिक है उन छात्रों के लिए जो उत्तराखंड में गवर्नमेंट सेक्टर की तैयारी करते हैं। और 2023 में चूंकि कैलेंडर आपको मिल चुका है, ठीक है, तो हम ये उम्मीद करूंगा, या मैं तो मैं तो ये उम्मीद ही करूंगा कि हमें ये उम्मीद भी रखनी चाहिए कि इस बार कहीं ना कहीं आप लोगों का सिलेक्शन होता रहेगा, ठीक है, हो जाएगा, मतलब मान के चलिए, आप अपने में भरोसा रखिए, आपने जो भी किया है, जितना भी आज तक किया है, उसका परिणाम एक न एक दिन जरूर मिलेगा। ऐसा नहीं है कि हम लोग पढ़े जाएं पढ़े जाएं और हमें हमारी मंजिल ना मिले, ये कभी नहीं होता है बच्चों। आज नहीं तो कल आपका होगा, ये गारंटी के साथ मान के चलिए, कोई ना कोई दिन ऐसा होता है कि वो आपके पक्ष में आएगा ही आएगा। ये इम्तिहान है, ये लाइफ है, ये इम्तिहान है और यहाँ इम्तिहान चलते रहते हैं, ठीक है। इससे मैं अ-, मतलब आप लोग इस जो, अ, फेज में हैं, जिस दौर से आप जा रहे हैं, इससे सिर्फ आप ही नहीं गए हैं, इससे हज़ारों बच्चे जाते हैं, इससे जाते रहेंगे, इससे, इस फेज से हज़ारों बच्चे क्रॉस कर चुके हैं, हज़ारों बच्चे इसी फेज से जाएंगे और हज़ारों बच्चे इस फेज पे जा रहे होंगे, क्योंकि ये करियर है। यहाँ पर जो लाइफ का सबसे एक मतलब आप मान के चले ना, अ, सबसे जो, अ, क्रूशियल टाइम है, सबसे जो एक अपने आप में एक ऐसा समय जहाँ पर इंसान का पूरा भविष्य दाव पे लगा होता है, वो यही होता है। क्योंकि एकेडमिक वो बेसिक है, वो सभी का है, 12वीं तक पढ़ना या जो भी है हर कोई पढ़ता है वहाँ। उसके बाद ग्रेजुएशन कोई करता है, कोई बीटेक करता है, कोई पीजी करता है या एमए एमएससी जो भी करता है, कोई एमटेक करता है, एमबीए करता है। सब चीज़ डिग्रियां होने के बाद जो सबसे बड़ा टाइम होता है कि यार अब मैं कैसे ही अपने लिए दो रोटी की व्यवस्था कर लूं, मतलब कहीं भी मेरा करियर सेटल हो जाए, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। और आप लोग अभी जिस दौर से गुजर रहे हो वो वही समय है, मतलब यहाँ पे इंसान के लिए ना एक धैर्य का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि धैर्य जिस इंसान के अंदर होगा, जो इंसान धैर्यवान होगा उसी को फाइनली मंजिल भी मिलती है, क्योंकि हम लोगों के साथ एक मतलब आदत होती है, हम लोगों के साथ क्या मैक्सिमम जो पर्सन होते हैं उनकी एक आदत आप लोगों ने देखा होगा, धैर्य हर किसी के अंदर नहीं होता बच्चों, ये सीमित लोग हैं, भगवान ने एक ऐसा टैलेंट दिया होता है, हर किसी के अंदर वो नहीं होता, वो जन्मजात गुण भी कह सकते हैं उसको। कई लोग बहुत धैर्यशील होते हैं, बहुत धैर्य रखते हुए चीज़ों का वेट करते हैं और वेट करते करते अपनी मंजिल को एक न एक दिन पा लेते हैं। लेकिन कई लोगों के अंदर क्या होता है ना, वो पेशेंस का लेवल बहुत डल होता है, वो एक एग्जाम में फेल होते हैं, दूसरे में फेल होते हैं, तो सडनली अपना रूट ही चेंज करते हैं, खुद को डाइवर्ट कर देते हैं, यानी अपनी जो मंजिल है, जिस चीज़ के लिए वो तैयारी करते हैं, जिस चीज़ को पाने की वो राह में जाते हैं, वो उनको नहीं मिल पाती है, ठीक है। तो मैं आप लोगों से ये कहूँगा, क्योंकि वर्ष 2023 में आपके पास बहुत से ऑप्शन है, अपने ड्रीम, अपने सपनों को आपने साकार करना है, आप सिर्फ और सिर्फ कहीं पे किसी भी तरीके से एक बार सेटल हो जाइए। क्योंकि अगर आप ये सोचते हैं कि ये पद ऐसा है, ये पद ऐसा, कुछ नहीं सोचना है, जो भी है सबसे पहले अपना सेटल। कई लोग क्या सोचते हैं, गवर्नमेंट सेक्टर में यानी सरकारी नौकरी को गरीबी मिटाने का एक वो मानते हैं, मतलब वो कहीं मैं पढ़ते रहता हूँ, देखते रहता हूँ कि हम लोग जैसे ऐसे डालेंगे वो स्टेटस वगैरह लिखते हैं कि हम लोग गरीब पैदा हुए थे लेकिन हम सरकारी नौकरी में निकल के अपनी गरीबी को ख़त्म कर रहे हैं। ऐसा कुछ नहीं है, गरीबी वरीबी वो सब बात की बात है। सबसे पहले करियर सेटल, चाहे वो बीस हज़ार के साथ हो, पंद्रह हज़ार के साथ हो, आय का एक नियमित स्रोत आपके पास होना चाहिए और वो अब आय का नियमित स्रोत प्राप्त करने का समय भी आ चुका है, हम चीज़ों को ज़्यादा डिले नहीं कर सकते हैं, ठीक है, मेन चीज़ है अपना। अब देखिए, कई बच्चे इस चीज़ को लेके उत्साहित रहते हैं कि सर थोड़ा सा आप अपने बारे में भी बताइए, आपने क्या किया, कैसा किया। मैं कोई अनोखा नहीं हूँ, आप लोगों का ही, आप लोगों के ही बीच से, आप लोगों के ही साथ का, आप लोगों के आ, मतलब समकक्ष मुझे आप लोग मान के चलिए। मैंने इसीलिए कि देखना, कई बच्चे पूछते रहते हैं अभी भी जो नए बच्चे जुड़ते हैं, सर आप क्या करते हैं, कहाँ करते हैं, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता बच्चों इस चीज़ से मैं कहाँ हूँ क्या हूँ। मैं आप लोगों के लिए ईमानदारी से काम कर पा रहा हूँ, आप लोगों को चीज़ें समझा पा रहा हूँ, आप लोगों को चीज़ें दे पा रहा हूँ, उस चीज़ को आप गेन कर पा रहे हैं, आप उसका लाभ उठा पा रहे हैं, तो क्या मतलब कितना सही चीज़ है बताइए। कोई चीज़ आपको समझाई जा रही है, उससे आपको लाभ मिल रहा है, उससे आपका ज्ञान बढ़ रहा है, उससे आपको एक उम्मीद जग रही है, आप एक होप के साथ आगे बढ़ रहे हैं कि आज नहीं तो कल हमारा सिलेक्शन होगा। यही मेन चीज़ है, ठीक है। देखिए, तैयारी करने के दौरान धैर्य का होना कितना इंपॉर्टेंट है मैं आपको बताता हूँ, ठीक। मैं जैसे अपने बारे में आपको बताता हूँ, हम लोग भी मतलब आप लोगों की तरह साधारण परिवार से, मतलब जो बहुत जो साधारण परिवार होते हैं, जैसे सभी के आप लोग, क्योंकि हम लोग सरकारी नौकरी की तैयारी कौन करता है बताओ। या तो हमारे पास इतना पैसा होता या हमारे पास इतनी संपत्ति होती कि हमें पुश्तैनी चीज़ें मिली होती, तब हम अपना काम करते, क्यों फिर हम किसी चीज़ को। हमारे पास बच्चों जो मध्यम क्लास है या उससे नीचे की जो क्लास है, उनके पास एक ही विकल्प रहता है कि यार हम किसी भी तरीके से एक सुनहरा मौका जो हमें मिलता है कि हम सरकारी क्षेत्र में जाके कहीं ना कहीं अपने आप को सेटल कर लें। आज के समय की हकीकत है, ठीक है। और हमारे पास इतना सब कुछ होता, पुश्तैनी अगर हमारे पास चीज़ें रखी होती, हमें सारी चीज़ें एक प्रकार से पुश्तैनी रूप में मिली होती, फिर हम इस चीज़ के पीछे नहीं पड़ते। तो आप ही लोगों के बीच में से मैं भी हूँ, ठीक है। मैंने भी आप लोगों की तरह ही मतलब चीज़ों को देखा हुआ है, चीज़ों को ज़मीनी स्तर पर यानी धरातल पर चीज़ों को महसूस किया है। जैसे आज के दौर पर भी आप लोगों को कई बार क्या होता होगा, जैसे दो दो तीन तीन भाई बहन आप लोग घर पे होंगे, कई बार क्या होता होगा, चीज़ें मतलब कपड़े जो होते हैं, अब कपड़े खरीदने के लिए पैसे नहीं, एक का कपड़ा दूसरा पहनता होगा, और जैसे मार्केट वगैरह भी जाते होंगे तो यार कभी-कभी लड़ाई भी हो जाती होगी ना ये मैं पहनूँगी, क्योंकि जब ऑप्शन नहीं होते, विकल्प नहीं होते, ये चीज़ें होती हैं बच्चों, ये चीज़ें हमने भी खुद भी महसूस की हैं। मैं आप अपने बारे में बताता हूँ, जैसे मेरी जो बेसिक एजुकेशन है, मतलब जो मैंने शिक्षण, जो प्राइमरी मेरी शिक्षा है, वो एक जी आई सी बांसबगड़ जगह पड़ती है, ठीक है, यानी जी आई सी बांसबगड़ नहीं, वो तो फिर मैंने एकेडमी, मतलब बांसबगड़ एक जगह पड़ती है, ये मुंशियारी ब्लॉक में पिथौरागढ़ जिले में, वहां से मेरी प्राइमरी एजुकेशन हुई है, ठीक है। हम लोग भी आपकी तरह, जैसे आप लोग घर से बाहर हैं ना, आप लोग किस उम्र से घर से बाहर हैं आप बताइए। आप कई लोग अभी यानी ट्वेल्थ बीएससी करने के बाद, ट्वेल्थ करने के बाद या बीए वगैरह करने के बाद वो घर से बाहर अभी निकले हैं। हम लोग बता दे रहा हूं मैं आपको, हम लोग घर से बाहर निकल गए थे जब हम पांच साल के थे। कितने साल के? पांच साल के। क्योंकि मेरे पिताजी वो एजुकेशन डिपार्टमेंट में रहे हैं, अब तो सेवानिवृत्त हो चुके हैं, एजुकेशन डिपार्टमेंट में क्लरिकल में थे वो, ठीक है। और उस दौर में सोचिए, जैसे 1993 का मेरा जैसे डेट ऑफ अपने आप में क्या कहते हैं बर्थ है, ईयर है, ठीक है, तो मान के चले 98, 99, उस दौर में क्या मतलब किसी की सैलरी होती होगी, वो भी क्लरिकल में, खुद सोचिए, ठीक है। हम लोग भी इसी तरीके से, जैसे आप लोग है ना सीमित संसाधनों में जिसको कह सकते हैं, आप लोग अपने दिन व्यतीत करते हैं, एग्जैक्टली हमने भी किए हैं, ठीक है। मैंने वहां से पढ़ा, कहां से, बांसबगड़ से प्राइमरी एजुकेशन रही है। हम लोग भी घर से दूर रहे हैं। घर से दूर का मतलब जैसे आप लोग अपने माता के साथ या पिता के साथ, जिनके सर पे माता पिता का आशीर्वाद है, वो अभी अभी कई लोग निकल रहे होंगे घर से, और मैं या मेरा परिवार, हम लोग जो भाई हैं, हम लोग हैं, हम बचपन से जब हम पाँच पाँच साल के थे तब से हम घर से दूर रहे हैं। घर से मतलब माता से दूर रहे हैं, एक गाँव से दूर रहे हैं, क्योंकि जो गाँव का एटमोस्फियर है, भले ही हम जहाँ पढ़े हैं वहां भी वो ग्रामीण इलाका था और हमें वो अपने घर से कम नहीं लगता था, ठीक है। लेकिन हम लोग हम लोग जैसे माँ के साथ कौन नहीं रहना चाहता बचपन से, बताइए। तो हम लोग बचपन से ही ऐसे बाहर आ गए थे, ठीक है, घर से दूर आ गए थे। उसके बाद जैसे आपका प्राइमरी एजुकेशन कंप्लीट हुई, मैं जो मेरे बड़े भाई हैं आप लोग जानते भी होंगे कमलेश पांडे सर, उन्होंने आपको पढ़ाया भी है ज्योग्राफी, ठीक है। तो उनके साथ वो, क्योंकि वो पिथौरागढ़ चले गए थे, उसके बाद उन्होंने कॉलेज वगैरह बीए वगैरह किया, तो मैं भी उनके साथ चला गया था। यानी आप मान के चलिए बचपन से ही एक हिसाब से सोचा जाए माता पिता से हमने दूर रह के अपना पढ़ाई की है। और जो साधन होते हैं या जो संसाधन होते हैं वो तब भी बहुत सीमित थे, बहुत हद तक सीमित थे। अब आप सोचिए उस दौर में जैसे आप किराए पे रह रहे होंगे, ठीक है, यानी 2003 में मैंने कक्षा 6 में प्रवेश किया था जीआईसी पिथौरागढ़ में, केएनयू इंटर कॉलेज पिथौरागढ़, यानी कुमाऊं कृष्णानंद उप्रेती जो जीआईसी है अपने आप में, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज पिथौरागढ़, वहां पे मैंने कक्षा 6 में प्रवेश किया था वर्ष 2003 में, ठीक है। तो घर से जैसे पैसे आते थे, पैसे का मतलब आप लोग देखिए ना कैसे मतलब चीज़ें बदलती हैं। हम लोग भी ऐसे ही रेंट पे रहते थे बच्चों, जैसे आप लोग रहते हैं ना, एग्जैक्टली कोरिलेट कर सकते हो अपनी लाइफ को मेरे लाइफ के साथ, ठीक है। मैक्सिमम लड़के ऐसे ही हैं, ऐसे ये दौर होता है, ये सबके समय आता है। जैसे अभी आप लोग इस चीज़ को फेस कर रहे हैं, कल के दिन आप उससे निकल जाएंगे, आप कहीं ना कहीं सेटल हो जाएंगे, फिर देखना एक नए दौर के बच्चे आएंगे। हालांकि अब तो साधन इतने ज़्यादा हैं कि घर पे बैठ के तैयारी कर सकते हैं। सोचिए उस दौर पे ना मोबाइल होता था, फ़ोन भी कैसे आता था घर से पता है, पीसीओ होते थे, आप लोग देखा होगा, वो फ़ोन पे जितनी देर बात करो तो उसके हिसाब से पैसा कटता था, अगर आप लोगों को ध्यान होगा तो। जैसे लैंडलॉर्ड के पास फ़ोन होता था, घर से फ़ोन आता था, बिल्कुल मतलब कोई पता नहीं, कोई मतलब संदेश बिल्कुल एक एक हफ्ते दो दो हफ्ते में घर में ठीक है ये है। चिट्ठी वाला दौर भी देखा है मैंने, हालांकि मैंने कभी चिट्ठी लिखी नहीं है, जैसे हमारे मम्मी पापा लोग लिखते थे, हमारे जो बड़े लोग हैं वो लिखते थे। तो उस टाइम पे संचार के इतने साधन नहीं थे। घर से एक बार बंदा निकल गया ना, जैसे घर से निकल गया, आप लोगों को तो पता है, आप लोग वीडियो कॉल भी कर लेते हैं, व्हाट्सएप मैसेज भी कर लेते हैं, कॉल भी होती रहती, तो उस टाइम तो था नहीं। तो सोचो कितना ज़्यादा उदास लगता होगा ठेठ पहाड़ी भाषा में, यानी कितना ज़्यादा मतलब अपने आप को इमोशनली इंसान करता होगा। तो छोटे छोटे उम्र में, पाँच पाँच छः छः साल की उम्र में घर छोड़ के दूर जाना, यानी घर से दूर निकलना, माता के साथ न रहना, पिता के साथ रहना, उसके बाद पिता के साथ से भी दूसरी जगह भाइयों के साथ रहना, उदास तो सबको लगेगा ना। एक छोटा बच्चा ही तो था मैं भी तब भी, जैसे आप लोग, आप लोग तो अब आए हैं। तो वहाँ से हमने पढ़ाई की, तो हम भी ऐसे ही रेंट पे रहते थे, यानी एक छोटा सा कमरा था और जहाँ भी घर से जितना भी पैसा आता था आधे से ज़्यादा, यानी अगर सपोज तीन हज़ार रुपये आते थे तो मान के चले डेढ़ हज़ार रुपये तो हमारा दुकान का क्या होता था अपने आप में, वो जो उधारी होती थी, ठीक है। हम लोग क्या करते थे, जैसे रूम चेंज करते थे, पहले ही दुकानदार को सेट कर देते थे कि भाई साहब एक महीना उधार दे देना, हम लोग आपको मंथली उधार पेड कर देंगे, क्योंकि होता तो ऐसा ही था ना। आजकल तो एटीएम है, सीधे अकाउंट में ट्रांसफर हो जाते हैं। उस टाइम पे बस वाले का इंतजार करना होता था, घर से पैसे आएंगे बस वाला दे जाएगा, ठीक है, उसका वेट करते थे। वो सब दौर दौर की बातें हैं, ठीक है। तो ऐसे ही मतलब जैसे घर से पैसे वगैरह आते थे तो मैक्सिमम जो रुपये होते थे हम लोग के कहाँ चले जाते थे, जैसे सपोज तीन हज़ार रुपये आए, पंद्रह सौ अट्ठारह सौ रुपये दुकान का किराया, मतलब जो दुकान का एक महीने का, आठ नौ सौ रुपये में कमरा मिल जाता था। जहां आजकल सात आठ हज़ार रुपये है, वहां पे जो कमरा किराया होता था तो आठ सौ नौ सौ रुपये में इजीली आपको मिल जाता था। तो आठ नौ सौ रुपये उसमें तो लगा लीजिए सत्रह अठारह सौ में आठ नौ सौ रुपये जोड़ के देखो कितना हो गया, पच्चीस सौ छब्बीस सौ रुपये। और कितने जैसे आते होंगे, सपोज तीन हज़ार रुपये आते और आता इसी के लमसम था अमाउंट, ठीक है। अब दो हज़ार तीन चार पाँच की बात सोचो ना, उस टाइम पे सैलरी होती कहाँ थी किसी की, आज का जैसा समय नहीं रहा अब, ठीक है, मतलब उस तब का जैसा समय अब नहीं रहा। तो उसके बाद पाँच छः सौ रुपये बचे। अब पाँच छः सौ रुपये बचे, उसके बाद पूरा एक महीना है आपके पास। आपके पास उन पाँच छः सौ रुपये में सब्जी भी लानी है, कभी कुछ खाना है तो उसको भी खाना है, कपड़े भी लेने हैं। अब बताइए पाँच छः सौ रुपये में क्या कर लो एक महीने में, खुद सोचो। तो हम लोगों की ट्रीट क्या हुआ करती थी, कितना मतलब चीजें देखो ना कैसे चीजें बदलती है अपने आप में। हम लोगों की ट्रीट होती थी चाय फैन, यानी कि चाय पियो फैन खाओ। उस दिन तो फैन क्रीम रोल बंद वगैरह यही चलता था बच्चों। ये चाउमीन मोमो तो ये बहुत मतलब दूर की बात होगी, ठीक है। पिज्जा बर्गर का तो नाम ही नहीं सुना था, मैं आपको रियल बता रहा हूँ, और खाना भी नहीं चाहिए, ठीक है, स्वास्थ्यवर्धक चीज़ नहीं है ये, बहुत अच्छी चीज़ें नहीं है ये, लेकिन उस टाइम पे नाम ही नहीं सुना था। ये तो मैं अभी ये बीएससी कंप्लीट करने के बाद तो मुझे पता चला अच्छा ये भी होता है।
मैक्सिमम जो सबसे अच्छी चीज़ लगती थी, कभी-कभी जैसे मैं जीआईसी पिथौरागढ़ पढ़ता था, वहाँ पे एक होटल था, ठीक है, होटल आप लोगों को ध्यान भी होगा, वो जैसे कॉलेज का गेट है जो वहाँ से है, वहाँ पे छोले समोसे बनते थे। यानी तो छोले समोसे जैसे मैं स्कूल जाता था दस रुपये पंद्रह रुपये हो जाते थे कभी-कभी, वो महीनों में एक आध बार दो बार पाँच रुपए का छोला समोसा मिलता था। आजकल देखो पचास रुपए से कम कहीं नहीं मिलेगा, ठीक है, वो ट्रीट हुआ करती थी। तो उसके अलावा पूरे मंथ कोई चीज़ नहीं, मतलब कोई खाना पीना कुछ नहीं। और देखिए चीज़ें कैसी होती हैं, यानी अपने आप में समय कैसे बदलता है। जैसे आप लोग आज पढ़ रहे हैं ना, आप लोग आज मेहनत कर रहे हैं, आज सोच कर रहे हैं, ये उम्मीद रखिए कि समय बदलता है। हम लोग जैसे प्राइमरी की ड्रेस होती थी, कई बार हम क्या करते थे, क्योंकि अब होता नहीं जैसे एक ड्रेस आप लोग लेते होंगे कोई मार्केट से, अगर आपने ड्रेस ले ली, आप लोग क्या करते होंगे ना, इसको शादी के दिन पहनूंगा, इसको मार्केट जाने के दिन पहनूंगा, फिक्स रहती है। तो उस समय ऐसा नहीं था। प्राइमरी स्कूल की जो ड्रेस होती थी ना, उसको अगर सिल दिया या जीआईसी इंटर कॉलेज की होती थी, वो ही कई बार ऐसा होता था उसी में ट्रेवल करते थे। यानी वो मतलब नई ड्रेस है तो भाई हाँ स्कूल की ड्रेस है तो स्कूल की ड्रेस में ही चले जाओ, ऐसा भी होता था, ठीक है। और कई बार तो ऐसा होता था जैसे कभी मार्केट गए, कुछ खाने का मन हुआ, तो मैं तो छोटा था, अब मुझे क्या पता कि सामने वाला क्यों नहीं खिला रहा मुझे, भाई कहाँ से खिलाएगा, सीमित संसाधनों में क्या क्या करेगा भाई, जिम्मेदारियां भी हैं, स्कूल के लिए कॉपी लेनी है, पेन लेनी है, हर चीज़ लेनी है, ऊपर से तेरा मन हो गया, तूने खाने का मन, तूने मुंह बना दिया। मैं तो मुंह कई बार लटका देता था बच्चों, मुझे मुझे गुस्सा आता था उस समय भी, यार भाई लोग खिला क्यों नहीं रहे मुझे, भाई कहाँ से खिलाएगा, होगा ही नहीं तो, आज तो क्यों नहीं खिला रहे, आज तो तेरा मन जो करता है वो खिला रहे हैं। लेकिन उस समय चीज़ें नहीं थी, यानी सीमित संसाधनों के चक्कर में ये सब नहीं हो पाता था। मैं तो मार्केट जाके कई बार लड़ जाता था भाई लोगों से, ठीक है, छोटा था और मुझे इतना ज़्यादा मतलब इरिटेटिंग लगता था, गुस्सा भी आता था। और मैं आपको वो भी मुझे याद है, साइकिल का मुझे बहुत शौक था बच्चों, साइकिल चलाने का उस समय। तो जैसे अब आज के दौर पे लगता है ना, मैं पापा से कहता था उस समय, पापा मैं सिक्स्थ में टॉप करूंगा तो आप मुझे साइकिल, पापा कहते हैं बिल्कुल बेटा, तो सिक्स्थ टॉप हुआ। सेवन्थ में पापा बिल्कुल बेटा सेवन्थ में मिल जाएगा, तब भी नहीं मिला। एट्थ में नहीं मिला, नाइन्थ में नहीं मिला। फिर मुझे धीरे धीरे एहसास हुआ यार कि मिल क्यों नहीं रहे भाई, कहाँ से मिलेगा आज उस चीज़ को, तो आज हम महसूस करते हैं ना भाई, सामने वाले ने तुम्हें पढ़ाया, तुम्हें लिखाया, तुम्हें कम से कम अच्छा कपड़ा पहना दिया, खिलाने के लिए कमी नहीं की, इससे ज़्यादा कोई क्या कर सकता है। तो ये तो एक्स्ट्रा शौक हो गया ना कि हम साइकिल भी चलाएं। हम आज के दौर पे तो क्या देख रहे हो आप, छह में बच्चा स्कूल जाता है वो स्कूटी में जाता है, मतलब अब समय बदल चुका है, लेकिन वो दौर अलग हुआ करता था। और आप लोग जो देख रहे हैं आज से पच्चीस साल पचास साल बाद फिर टाइम बदल जाएगा, तब आप लोगों को सुनाओगे कि हम स्कूटी में जाते थे, हो सकता है पचास साल बाद लोग बाई एयर जाएं, छः छः उम्र छः छः में पढ़ने वाले बच्चे, ठीक है। ये समय का मतलब अपने आप का पहिया है, ये बहुत तेजी से बदलता रहता है, ठीक है। तो ये सब शौक होते थे, तो कई बार अपने शौक को मानना होता था। उस समय अकल नहीं थी, अकल इसलिए नहीं थी क्योंकि पता नहीं था कि कहाँ उम्र, कहते हैं ना उम्र और अकल की कभी भेंट नहीं हो पाती है, तो उस समय समझ नहीं आता था कि यार ऐसा क्यों हो रहा है। लेकिन धीरे धीरे जैसे उम्र बढ़ी तो उम्र बढ़ने के साथ साथ समझदारी जनरेट होने लगी। और मैं तो thank God कहता हूँ कि हमें इतने सीमित संसाधनों में इतनी चीज़ें मिल पाई। और हम लोगों ने क्या किया बच्चों, आपको मैं रियल बता रहा हूँ, एक चीज़ बहुत अच्छे से डेवलप की, वो की एक अंडरस्टैंडिंग, एक समझदारी।
उसी समझदारी के चक्कर में मैं तो अपने आप को बहुत ज़्यादा सफल इंसान मानता हूँ, क्योंकि मैं इतने बच्चों को गाइड कर पा रहा हूँ, इतने बच्चे मुझे प्यार देते हैं, इतने बच्चे मुझे रिस्पेक्ट करते हैं। वो सब किस चीज़ की बदौलत हुआ कि कम उम्र में आपके पास ऐसी चीज़ें नहीं थी, उन चीज़ों को आपने पाने की कोशिश की और पाया नहीं सके तो आपने दिमाग लगाया, अपने अपना एक प्रकार का इंसान का माइंड होता है वो धीरे धीरे डेवलप होता है, वो सोचता है कि सही क्या है गलत क्या है, वो क्यों ऐसा हो रहा, क्यों नहीं मुझे चीज़ें मिल रही। अगर हमें भी चीज़ें बचपन से या आपको किसी को भी बचपन में विरासत में अगर चीज़ें मिली होती, हर चीज़ शौक पूरी कर दी होती, तो हो सकता है कि मैं आज आप लोगों के बीच यहाँ पे नहीं होता, कहीं मैं भी ऐसे ही पड़े रहता। आप लोग जानते हैं पड़े रहने का मतलब, मतलब कि अगर आप कम उम्र में आपके पास ऐसी चीज़ें नहीं हैं जो आप अपने शौक पूरा करना चाहते हैं और आप सीमित चीज़ों के साथ आगे बढ़ते हैं, वो इंसान को एक मतलब इंसान को बहुत हद तक क्या बना देता है, एक प्रकार का ये मान के चलिए कि समझदार इंसान, ठीक है। और देखिए ना कैसा कैसा होता था, हम लोग ये मानते हैं कि हम बहुत खुशनसीब हैं, हम क्या आप लोग भी बहुत खुशनसीब होंगे। माता पिता का सबसे बड़ा कर्म क्या है कि उन्होंने अपने बच्चों को सही से कपड़े पहना दिए, खिला पिला दिया, बाकी सब का सब इंसान खुद को करना पड़ता है बच्चों, ठीक है। और हम तो शुक्रिया करते हैं अपने माता पिता का जिन्होंने एटलीस्ट हमें एक अच्छे संस्कार दिए बच्चों, अच्छे संस्कार दिए, उन्होंने हमें कभी कोई चीज़ की कमी नहीं होने दी। कमी का मतलब खाने पीने में। अब यार अगर हम ये कहेंगे ना मुझे ये भी चाहिए मुझे ये भी चाहिए, कहाँ से भाई जरूरत पूरी करेगा। आज के दिन अब क्या हो गया, अब होता है नहीं, जैसे कहते हैं आप लोगों ने सुना होगा, इंसान अपनी शौक जो है माता पिता के पैसे से पूरा करता है और अपने पैसे से तो जरूरतें पूरी करता है। आज के दिन देखिए, आज के दिन कोई शौक ही नहीं रहा, अब तो हर चीज जरूरत में कन्वर्ट होगी ना। तो वहाँ से 2003 से 2013 तक मैं पिथौरागढ़ था बच्चों। वहाँ मेरी जो अपनी मतलब एजुकेशन है, ट्वेल्थ वगैरह करना, बीएससी वगैरह करना, मैंने वहीं से किया है। उसके बाद 2013 के मिड मिड में 2014 में मैं दिल्ली चला गया था, ठीक है। अब देखिए बचपन में जैसी चीज़ें, अब वहाँ दिल्ली जाने का सोच कहाँ से आई, कहाँ से सोच सोच आई, वो इसलिए आई। अब आप कहोगे सर नहीं था तो कैसे गए। धीरे धीरे अपने पैरों पे खड़े हुए, माता पिता से दूर थे, पिथौरागढ़ में थे, वहाँ पे रूम लेके रहते थे। बड़े वाले भैया हमारे कमलेश सर जो हैं, मैंने आपको पहले भी उनके बारे में बताया, उन्होंने गाइड किया, वो अपना खुद भी पढ़ते थे, हमें भी समझाते थे। वहाँ पे उन्होंने कोचिंग संस्थान था, क्लासिक कोचिंग, वहाँ पे इंग्लिश मीडियम मतलब इंग्लिश, तो वहाँ पे मैं जो बता रहा हूँ, जैसे 2013 मतलब 2013 से पहले पहले 2010-11 के आसपास कमलेश सर ने वहाँ पे कोचिंग संस्थान में जो है क्लासिक कोचिंग पढ़ता भी था, वहाँ पे इंग्लिश पढ़ाना शुरू किया था, ठीक है। इंग्लिश उसके बाद वहाँ से पढ़ाने के बाद उनका खुद भी प्रवक्ता में चयन हो गया था 2011 में। उसके बाद मैं अपना बता रहा हूँ कि 2013 में मैंने जैसे दिल्ली गया मैं बच्चों, 2013 मिड के बाद वहाँ मैंने दो ढाई साल तैयारी की सही तरीके से, और वहाँ तैयारी करने के बाद तुरंत मेरा यहाँ पे यूकेपीएससी के माध्यम से आरओ वाला जो एग्जाम हुआ था, आर ओ आर वाला, उसमें सिलेक्शन हो गया।
और उसी की बदौलत, उन चीज़ों की बदौलत, वहाँ की मेहनत की बदौलत, वहाँ की अंडरस्टैंडिंग की बदौलत चीज़ें मतलब अपने आप में बहुत इजी गोइंग होगी, ठीक है। ये लगा कि हाँ, चीज़ों को बच्चों तक पहुँचाना चाहिए, बच्चों को पढ़ाना चाहिए, जो अपना गेन किया है वो आप लोगों तक भी मैं चीज़ों को पहुँचाऊँ, ये मैंने सोचा। और इसी वजह से आप लोग देख पा रहे होंगे कि डेली आप लोगों के लिए चीज़ें मिल रही हैं, डेली आपको क्लासेस मिलते हैं और बिना किसी आपके मतलब इस प्रकार के एक्स्ट्रा मतलब कोई चार्जेस वगैरह के, ठीक है। तो बच्चों, कोई भी एग्ज़ाम हो, कोई भी परीक्षा हो, ज़िंदगी जो कि इम्तहान लाइफ टाइम लगे रहेंगे आपको, आप कहीं भी किसी भी मुकाम पे चले जाएंगे। अभी तो आप करियर के लिए इम्तिहान दे रहे हैं, आने वाले समय में आप देखना अलग-अलग प्रकार की चीज़ें आपको फेस करनी पड़ेंगी और इन्हीं चीज़ों को फेस करने के बदौलत आप लोग लाइफ को, लाइफ से बहुत कुछ सीखेंगे। यानी ज़िंदगी कुछ नहीं है, ज़िंदगी एक लेसन है, ज़िंदगी एक पार्ट है जो हमें हमेशा कुछ ना कुछ सिखाते रहती है और हमें उसको स्वेच्छा से यानी मतलब बहुत खुशी खुशी उसको एक्सेप्ट भी करना चाहिए जो भी होता है। अब देखिए, एक हफ्ते बाद पटवारी का पेपर है, उसके बाद अलग-अलग एग्जाम होंगे। आप लोगों को मैंने अपने बारे में बताया, जो भी था जैसा भी था, सेम एग्जैक्टली कंडीशन आप लोग भी फेस करते होंगे। उन सभी कंडीशन को फेस करने के साथ साथ एक विजन अपने आप में हमेशा रखिए, एक उद्देश्य रखिए कि आज नहीं तो कल हमारा होगा, यानी हमारा फ्यूचर बेहतर होगा। जैसे भी दिन है, जो भी है, ये टर्न ले लेते हैं बच्चों। ये सिर्फ और सिर्फ आपकी मेहनत मांगती है। आपने ईमानदारी से काम किया, आपने पढ़ाई की। अब कई लोगों को ये लगता होगा इतने साल हो गए पढ़ते पढ़ते, हमने मेहनत की, हमें सफलता नहीं मिल रही, हम पढ़ाई छोड़ देते हैं, अब नहीं पढ़ेंगे, ये है वो है। आपने मेहनत की बच्चों, मैं मना नहीं कर रहा। जो ऐसे लोग हैं जो इस प्रकार की सोच रखते हैं, उन, उनसे मैं ये नहीं कहूँगा कि आप लोगों ने मेहनत नहीं की। आप लोगों ने वास्तव में मेहनत की, बट सही दिशा में नहीं कर पाए। क्योंकि कई बार क्या होता है, डायरेक्शन की कमी की वजह से, सही दिशा निर्देशों की कमी की वजह से हम लोगों की मेहनत व्यर्थ चले जाती है। आप लोगों ने महसूस भी किया होगा। अभी देखिए, कुछ दिनों पहले जब पुलिस कांस्टेबल का पेपर हुआ था, मैंने लगभग आप लोग पूरा पेपर सेलेक्ट करना, पूरा पेपर एक एक क्वेश्चन करके एनालिसिस करना, मोर देन 80% क्वेश्चन आपको कहीं ना कहीं डायरेक्ट या इनडायरेक्ट वे में मैंने क्लासेस में कराए हुए हैं। तो वो एक प्रकार का देखो, अगर आप 80% क्वेश्चन अगर कोई अध्यापक आपको दे पाने में सफल हुआ है, यानी उसके कंटेंट से आपको चीज़ें मिल पा रही, तो इससे मैं क्या मतलब इससे ज़्यादा क्या कर सकता है कोई ना। तो आप लोगों की मेहनत, क्योंकि पेपर आपको देने जाना है, हम मैं सिर्फ आपको गाइड कर सकता हूँ, मैं आपको सिर्फ डायरेक्शन दे सकता हूँ, मैं कोई टॉपिक आपको क्लियर करा के पढ़ा सकता हूँ। उसके बाद का काम आपका शुरू होता है बच्चों। आप पेपर में कैसे चीज़ों को डील करते हैं, कैसे प्रेशर को हैंडल करते हैं, ये सब आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो हमेशा एक चीज़ याद रखना, वक्त बदलने में वक्त नहीं लगता है। आप लोग जितना भी आज के समय में आज स्ट्रगल करते हैं, कई मतलब इतनी ज़्यादा ज़्यादा समस्याओं के साथ साथ बच्चे पढ़ रहे हैं, बहुत भयंकर मतलब प्रकार की एक प्रकार की समस्याएं हैं लोगों के पास, ठीक है। मैंने देखो ना कैसा मतलब क्या लाइफ क्या दिखाती है, मतलब क्या क्या चीज़ें दिखाती है, आप लोगों ने खुद देखा होगा। मैं कई बार आपको यूट्यूब के कम्युनिटी टैब में कई पोस्ट डालता हूँ। आप लोगों ने कुछ दिनों पहले देखा होगा, एक लड़का था जिनके पिता एक्सपायर हो गए थे पहली नाइट को, नेक्स्ट डे बॉडी घर पे थी, उनको पेपर देने जाना था, पेपर दे के आए, वापस आए, बॉडी को लेके गए घाट। कितना मतलब लाइफ यही तो जिंदगी है ना, आपको कब क्या किसके साथ हो जाए ये कोई नहीं जानता। तो ये परीक्षा तो बहुत छुटमुट चीज़ है यार। अभी आपका कर्म ये है कि आप इस एग्जाम को निकालने के लिए पढ़ रहे हैं, आप मेहनत कर रहे हैं, तो आप ये मान के चलिए ना, इसका कहीं ना कहीं किसी न किसी दिन तो परिणाम मिलेगा ही ना। अगर हम लोगों ने बहुत सही तरीके से मेहनत की है, हम बहुत सही तरीके से आगे बढ़े हैं, उसका रिजल्ट ज़रूर मिलता है। बट सिर्फ डिफरेंस इतना आता है, किसी को बहुत जल्दी मिल जाता है और किसी को बहुत ज़्यादा तपस्या, बहुत ज़्यादा संघर्ष करने के बाद मिलता है। तो ये तपस्या और संघर्ष यूं ही व्यर्थ नहीं जाता बच्चों, ये आज नहीं तो कल के दिन आपके ही पक्ष में आएगा, आपके ही पक्ष में पासा झुकेगा, आपके ही पक्ष में चीज़ें आएंगी और उस दिन आपको ये महसूस होने लग जाएगा कि वास्तव में लाइफ अगर इम्तिहान लेती भी है तो इसका ये मतलब नहीं कि हम लोगों को कभी कुछ नहीं मिलेगा, उस इम्तिहान का रिजल्ट जरूर मिलता है। सफलता असफलता ये लगे रहते हैं लाइफ में, ये चलते रहने वाली प्रोसेस है, ये हर स्टेप में हर फेज में आपको मिलेगी। आप कहीं भी चले जाइए, आज क्या होगा, आपने पढ़ी, आपने मेहनत किया, आप एग्जाम क्रैक कर गए, आप बहुत खुश हो गए, पटाखे फोड़ दिए, बॉम्ब जला दिए, घर में खुशी का माहौल है। उसके बाद जैसे आप लोग जॉब करने लग जाओगे, वो तो एक निश्चित फील्ड हो चुका है, ठीक है भाई, आपके पास रेगुलर इनकम का सोर्स है, आप जॉब करते हैं, आप नौकरी करते हैं। उसके बाद देखना कई प्रकार की, भगवान न करे किसी के साथ कोई समस्याएं आए, तब आपको वास्तव में, क्योंकि जो परिवार है, पारिवारिक जिम्मेदारियाँ आएंगी, फ्यूचर में आपके बच्चे होंगे, उनकी जिम्मेदारियाँ आएंगी, कई प्रकार की कंडीशंस आपके ऊपर आएंगी, तब आप देखना कि आप को लगेगा यार वही दिन जो अच्छे थे जब हम तैयारी करते थे, जब हम किसी एग्जाम को क्रैक करने के लिए पढ़ा करते थे, वही दिन जो अच्छे थे। ये होता रहता है, ठीक है। तो ओवरऑल मैं आपसे यही कहना चाहूंगा बच्चों, जो सामने दिख रहा है, यानी जो आपको मैं दिखूं या कोई भी इंसान दिखूं, दूसरा अच्छा ही दिखता है, लेकिन उसके पीछे उसने किस किस दौर से किस किस तरीके से वो आगे बढ़ा है, उसको हमेशा माइंड पे रखना है। आप भी अपने लिए जो कर रहे हैं ना, आप ये याद रखना कि आप जो आज हैं वही आप हमेशा नहीं रहेंगे, आपके भी दिन बदलेंगे, आप भी इससे बेहतर होंगे। आज नहीं तो कल आप इससे बहुत ज़्यादा बेहतर होंगे, कल नहीं तो परसों होंगे, बट एक न एक दिन आपके पक्ष में चीज़ें आएंगी। उस दिन आपको रियलाइज होगा कि हमने जो मेहनत की थी वास्तव में उसका परिणाम हमको मिला, ठीक है। तो जो मैंने आपको बता रहा था 2013 से 2016 तक मैंने वहाँ पे तैयारी की। उस तैयारी के दौरान भी मैंने एक ही चीज़ याद रखी बच्चों, मैंने आपको पहले भी बताया है, मैंने एक ही शिक्षा जीवन में ग्रहण की, एक सबसे महत्वपूर्ण शिक्षा, वो है धैर्य की। वहाँ उस दौर में 2013 से 2016 तक मैंने कोई भी फॉर्म नहीं भरा। हाँ, एक टेस्ट के लिए एक जैसे होता नहीं कि ओएमआर का जैसे पता नहीं था कि कैसे एग्जाम दे रहे हैं, बीपीडीओ का जरूर भरा था यहाँ उत्तराखंड में, इतना मैं कहूँगा। वो 2013 के समथिंग था, मतलब 2013-14 में कहीं विज्ञापन आया था, उसमें लास्ट में पता नहीं कब वो 2018-19 में उसका एग्जाम होके फाइनल रिजल्ट आया, ठीक है। वो एक बार कैंसिल हुआ, उसके बाद दोबारा भर्ती हुई, कुछ इस टाइप का जो हुआ था, उसमें बाद में उसका फाइनल रिजल्ट आया था, उसमें भी मेरा उसमें सिलेक्शन हो गया था मेरा, जो बीपीडीओ वगैरह था वो तो खैर तब तक मेरा यहाँ पर सिलेक्शन हो चुका था। उसके अलावा मैंने कोई इम्तिहान नहीं दिया स्टेट का, राज्य का। बस वहाँ पर एक ही चीज़ सीखी कि कैसे भी दो से ढाई साल चीज़ों को बारीकी से समझ के, क्योंकि फैक्ट ही फैक्ट अगर मैं पढ़ता न मैं आपको पढ़ा पाता न मेरा कभी सिलेक्शन हो पाता। क्यों? क्योंकि फैक्ट पढ़ने से चीज़ें क्या होती है, 50-60% तो सॉल्व हो जाती हैं, उससे आगे सिलेक्शन के लिए तो वो जो दो चार क्वेश्चन कॉन्सेप्ट बेस्ड आते हैं या दस बार जो थोड़ा सा घुमा फिरा के आते हैं वो नहीं बन पाते, ठीक है। तो जैसे वहाँ पे धैर्य रखा, नहीं आज पढ़ना है, इतिहास पूरा सीखना है, क्या हुआ था कैसे हुआ था, भूगोल पढ़ा, भूगोल देखी कैसे है क्या है, इंडियन ज्योग्राफी, वर्ल्ड ज्योग्राफी कैसे चीज़ें काम करते हैं, इकोनॉमिक्स देखी, इसके अलावा पॉलिटी देखी, साथ ही साथ अपने आप में जो अदर करंट अफेयर्स के इश्यू हैं, कुछ बहुत रीजनिंग मैथ्स सही तरीके से सीखी। उसके बाद जो आपको पढ़ाने का नंबर आया तब तो मैंने उत्तराखंड, उत्तराखंड में आपको रियल बता रहा हूँ 2020 जुलाई से मैंने पढ़ना शुरू किया। उससे पहले वो टिक मार्किंग पड़ी थी, वो टिक वगैरह करने वाले जो होते हैं ना, वही ऑब्जेक्टिव टाइप के, और एक आध परीक्षा वाणी भी थी नहीं थी उस समय, मुझे ध्यान नहीं है। उसके बाद मैंने उत्तराखंड पढ़ा है सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को पढ़ाने के लिए, इसके अलावा मैंने कभी उत्तराखंड ऐसी नहीं पढ़ी है। लेकिन हाँ, चीज़ों को जो बेहतर तरीके से पढ़ा उसका परिणाम भी मिला। उसका सबसे बड़ा रिजल्ट ये है कि मैं आप लोगों को सही तरीके से गाइड कर पाता हूँ, सही तरीके से समझा पाता हूँ। तो एक चीज़ याद रखना, कई बच्चे कहते हैं सर आप वहाँ पे हो, ये हो, सेटल हो, वेल सेटल हो, ऐसा है वैसा है। बच्चों आप भी होंगे, मैं आपसे कह रहा हूँ, एक शिक्षक आपसे कह रहा है कि आप भी होंगे, आपके भी दिन आएंगे। बट आप क्या करना, आप सिर्फ और सिर्फ सबसे महत्वपूर्ण जो बात होती है, सबसे जो नोट करने वाली बात होती है, अपने जो कंडीशंस हैं, जो जिन कंडीशंस को आप फेस कर रहे हैं, चाहे वो कितनी बड़ी समस्याएं हो जाएं, वो आपकी मेहनत के ऊपर हावी ना हो, ठीक है। क्योंकि एक साल, दो साल, ढाई साल, तीन साल, इससे ऊपर किसी का नहीं लगता, साढ़े तीन चार साल मान के चलिए। इस दौरान अगर आप लोगों के अंदर पूरा के पूरे पेशेंस से आप आगे बढ़े हैं, पूरे के पूरे मेहनत से आगे बढ़े हैं, आपके माता पिता का, आपके परिवार का साथ आपके साथ है, तो आप मान के चलिए आप किसी न किसी दिन किसी न किसी पॉइंट पर सफल होकर दिखा देंगे, ठीक है। और ये मत सोचना कि मैं इस नौकरी में निकल रहा हूँ, ये छोटी है, ये बड़ी है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप किसी भी जॉब में लगिए, कहीं भी लगिए, सबसे पहला उद्देश्य होना चाहिए सेटलमेंट, ठीक है। नए बच्चे बढ़िया तरीके से तैयारी करें, जो 18 साल, 19 साल, 20 साल के हैं, वो ऊपर के लेवल से तैयारी करें, वो एटलीस्ट सारे सब्जेक्ट का गहन अध्ययन करें। हाँ, जो जिसकी एज ज़्यादा हो चुकी है, जो लगता है कि मुझे 29 साल 30 साल हो गए हैं, मुझे इमीडिएट जॉब चाहिए, फिर वो फैक्ट बेस्ड चीज़ें, थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट पर आधारित चीज़ें पढ़िए। इतना ही आपको कुछ करना है, बहुत ज़्यादा आपको एक्सपेरिमेंट अपने साथ नहीं करना है। फ्यूचर आपका है बच्चों, संभावनाएं तलाशिए, संभावनाएं तलाशोगे, उस पर काम करोगे, कल का दिन आपका होगा। इस चीज़ को हमेशा नोट करना। और एक शिक्षक होने के नाते मेरा आशीर्वाद जो है आपके साथ हमेशा रहेगा, वो आज भी है, वो कल भी था, वो कल भी रहेगा। और मेरा सपना है, मैं तो अभी तक मतलब कोई भी बच्चा इस मंच पे आ नहीं पाया, ठीक है, आ नहीं पाएगा ये मतलब नहीं कि वो सिलेक्शन नहीं ले पाया, क्योंकि बच्चे दूर दराज के भी हैं, कोई पिथौरागढ़ का है, कोई चमोली का है, कोई दूर दराज रहते हैं। तो मैं तो चाहता हूं कि अब जैसे पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम से, पटवारी के एग्जाम से, कनिष्ठ सहायक, दरोगा, जो भी R O R O, lower P C S upper जो भी निकलेगा, मैं चाहता हूँ कि बच्चों मंच पर आके अपने अनुभव आप धीरे धीरे शेयर करोगे। मैं खुद पर्सनली आप लोगों को बताऊंगा, आप लोगों का जिसका भी सिलेक्शन हो जाएगा यहाँ पे आके अपने बारे में बताना, अपने आप को प्रूफ करना, अपने आप को साबित करना, वन बाय वन मैं आप लोगों को अपॉर्चुनिटी दूंगा, आप लोगों को मौका दूंगा। बस अभी सिर्फ इतना करना है, आप जिस भी कंडीशन से जैसे भी बढ़ रहे हैं, जैसे भी चल रहे हैं, उसको कहीं भी अपने ऊपर हावी मत होने दीजिए, अपनी मेहनत कीजिए, ठीक है। इन्हीं शब्दों के साथ एक बार फिर से 2023 नूतन वर्ष की आप सभी छात्रों को, छात्राओं को ढेर सारी शुभकामनाएं, आपको और आपके परिवार को ढेर सारी शुभकामनाएं। मैं उम्मीद ही नहीं, पूर्णतः विश्वास के साथ कह सकता हूं कि ये ईयर, ये वर्ष आपका होगा। अपना ध्यान रखिए, फिर मिलते हैं अगले सेशन में। Thank you.